Exercise 4.10 का क्वेश्चन नंबर 13 क्या है? A number consist of two digits whose product is 18. If the digits are interchanged, the new number become 27 less than the original number. Find the number. हमारे पास क्या है, अगर हम यूनिट डिजिट पे नंबर ले लें x और 10 डिजिट पे ले लें नंबर y, तो हमारे पास जो नंबर फॉर्म होगा वो क्या होगा, x प्लस टेन वाई। उसको हम लिख लेते हैं। और अगर हम क्या करें, अपने डिजिट्स को इंटरचेंज कर दें, जो हमारे पास यूनिट पे था उसको 10 पे ले जाएं, तो हमारे पास जो न्यू नंबर बनेगा वो क्या बनेगा, y प्लस टेन एक्स। तो हमारे पास न्यू कंडीशन क्या गिवन है, according to the given condition new number जो है वो क्या है, 27 लेस देन द ओरिजिनल नंबर। तो हमारे पास जो नंबर था वो था y प्लस टेन एक्स, और हमारे पास जो एक नंबर था पहले हमारे पास हमने क्या किया विदाउट इंटरचेंजिंग, तो हमारे पास नंबर क्या आया था x प्लस टेन वाई। तो जो न्यू नंबर था वो क्या था, 27 लेस था। The new number become 27 less than the original number. तो हम क्या करेंगे, हमारे पास अकॉर्डिंग टू गिवन कंडीशन से ये इक्वेशन बन जाएगी, जैसा कि आप स्क्रीन पे देख सकते हैं। फिर हमने क्या किया, यहाँ से हमने लाइक टर्म्स को कंबाइन कर लिया, तो हमारे पास क्या आ गया, एक्स और वाई के टर्म में एक इक्वेशन आ गई, जिसे लीनियर इक्वेशन आ गई। अब हम यहाँ से क्या करते हैं, एक्स की वैल्यू निकाल लेते हैं इन टर्म्स ऑफ वाई। फिर हमने क्या किया, अगर हमारे पास क्या है और दूसरी कंडीशन हमारे पास क्या गिवन थी कि हमारे पास जो नंबर है इनका प्रोडक्ट जो है वो क्या है, 18 के बराबर। तो अकॉर्डिंग टू दिस कंडीशन क्या बनेगा, X Y is equal to 18। तो यहाँ से हमने क्या किया, जो एक्स की वैल्यू निकाली थी वाई प्लस थ्री, वो हमने यहाँ पे पुट कर दी, जहाँ पे एक्स था वहाँ पे हमने क्या डाल दिया वाई। तो आप देख सकते हैं आप स्क्रीन पे ये रिजल्ट आ गया। अब हमारे पास वाई में क्या आ गई है, Quadratic Equation आ गई है। यहाँ से हमने वाई की वैल्यूज़ निकाल ली, जैसे कि आप अपनी स्क्रीन पे देख सकते हैं हमने फैक्टराइजेशन की मदद से वाई की वैल्यूज़ को निकाल ली। तो वाई का रिजल्ट क्या आ गया, माइनस थ्री और वाई इक्वल टू सिक्स। जब ये वाई की वैल्यूज़ आ गई तो यहाँ से हमने क्या किया, एक्स के लिए वैल्यू निकाल ली। हमारे पास एक्स की वैल्यू आ गई, जिसे आप अपनी स्क्रीन पे देख सकते हैं। तो हमारे पास जो नंबर होगा वो क्या था, एक्स प्लस टेन वाई। तो यहाँ पे एक्स की और टेन की, यहाँ पे एक्स की और वाई की वैल्यू पुट कर देंगे तो हमारे पास क्या आ जाएगा, नंबर आ जाएगा एक्स प्लस टेन वाई। जो हमारे पास नंबर आया वो क्या है, 63। होप सो आपको ये क्वेश्चन समझ आया होगा। Thank you.